कई बार पेट्रोल पंपे ओयल भरवाने के बाद हमारे दिमाग में वहम रह जाता है कि जितने पैसे दीएं क्या पता उतने का ओयल उसने डाला भी है क्या मैं तो मीटर बड़े अच्छे से देख रहा था लेकिन फिर भी ओयल थोड़ा कम लग रहा है अगर ऐसे वहम आपके भी दिमाग में आते हैं तो मेरे पास इसका एक इलाज है जब भी आप पेट्रोल पंप से ओयल भरवाएं तो कभी भी 100 रुपे, 500 रुपे, 1000 रुपे, 1 लिटर, 5 लिटर, 10 लिटर, फुल टेंक ऐसे numbers जो कि predictable numbers है उनमें oil ना भरवाएं क्योंकि ऐसे predictable numbers से machine fix हो सकती है और आपको कम oil deliver हो सकता है इसकी बजाए आप लोग 100 की जगा 110 का भरवा लीजे, 500 की जगा 550 का भरवा लीजे, 1 लिटर की जगा 7 लिटर, 10 लिटर की जगा 12 या 13 लिटर देखे जनरली ये लोग जैन्वन होते हैं लेकिन फिर भी अगर कोई ऐसा करने की कोशिश करे तो आप बच सकते हैं आज मैं इसकी बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि हमारे द्वारा बनाये गए कानूनों में कुछ कानून इतने अजीबों करीब हैं जिसके बारे में आम जनता को पता तक नहीं हैं जैसे की दी एरक्राफ्ट एक्ट 1934 के तहट आप बिना पुलिस की परमीशन के या बिना सरकार की परमीशन के गुबारे या पतंग नहीं उड़ा सकते अगर आप ऐसा करते हैं तो ये गैर कानूनी है और इसके तहट आपको 10 लाक रुपे तक का जुर्माना या फिर जेल हो सकती है गाइस हाला कि ये नियम काफी पुराना है अंग्रेजों के जमाने में बनाया गया था और इस नियम को खतम करने की बात भी की जा रही है लेकिन है तो ही अजीबो करी गाइस क्या आपको इस नियम के बारे में पता था चैट सेक्शन में जरूर लिखेगा और ऐस एमेजिंग वीडियो के लिए शेर सब्सक्राइब एं लाइक मिलते अगले वीडियो में